हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म BSc Bio Wallah में। स्टूडेंट, प्रीवियस क्लास में मैंने आपको ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में बताया। आज इस लेक्चर में हमारा डिस्कशन होगा आपके साथ होम पेज या फिर website. Website क्या होता है, होम पेज क्या होते हैं, इसी के कॉन्सेप्ट पे आपका हमारे साथ डिस्कशन होगा। तो इसमें आपको दो टॉपिक पढ़ने हैं कि होम पेज क्या होता है और website क्या होता है। तो पहले हम समझते हैं कि भाई होम पेज क्या है, फिर हम website के बारे में डिस्कशन कर लेंगे। तो मैंने बताया कि जो होम पेज क्या होता है, यानी कि कोई अगर website है, ठीक, तो उसका जो फर्स्ट पेज होता है वो होम पेज कहलाता है। यानी कि जो होम पेज होता है वो वेब पेज का, यानी कि आपके website के वेब पेज का फर्स्ट पेज होता है। फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल आपने किसी भी एप्लीकेशन पे कोई चीज़ सर्च की, फॉर एग्जांपल आपने सर्च किया गूगल, तो गूगल को सर्च किया तो गूगल को सर्च करने के बाद आपका जो पहला इंटरफेस आएगा उसको हम लोग कहते हैं होम पेज। यानी कि किसी भी website का जो पहला पेज होता है, first page of a website called as home page. Home page उसे कहते हैं, किसी website का जो पहला पेज होता है उसको हम लोग होम पेज कहा जाता है। हाँ, अब आप कहेंगे भाई आप बता रहे कि website का पहला पेज, तो website क्या होती है आप ये बताइए। तो हम कहेंगे भाई website तो आपको भी आपको आगे समझने हैं, फिर भी हम website के थोड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आपको फोकस कराने का कार्य करते हैं। जब बहुत सारे पेजेस, बहुत सारे पेज आपस में ज्वाइन होते हैं तब उसको हम लोग कहते हैं website, यानी कि कलेक्शन ऑफ वेब पेजेस। जब आप किसी पेज पे, कहने का मतलब मैंने बताया कि जब जो website का पहला पेज होता है उसको हम लोग कहते हैं वेब, उसको कहते हैं हम लोग होम पेज। जब यही कई पेज आपस में मिल जाते हैं तब इसको कहते हैं हम लोग website, यानी कि कलेक्शन ऑफ वेब पेजेस, बहुत सारे लाखों करोड़ों की संख्या में, या फिर आप कह सकते हैं दो चार दस बीस पच्चीस तीस की संख्या में जब पेज हो जाते हैं किसी website को, किसी भी होम पेज का, उसको कहते हैं हम लोग website. यानी कि collection of web pages is called as website. तो website क्या है आपको समझ में आई। तो जो website उसमें होती है उसमें बहुत सारे पेज होते हैं, लेकिन वो जो website का पहला पेज होता है उसको कहते हैं हम लोग होम पेज। ठीक, तो होम पेज क्या है आपको समझ में आ गया होगा। तो वही लिखा है, ये home page is the main page of a website. Home page जो होता है किसी website का एक पहला और मेन पेज होता है।
The term may also refer to the start page, यानी कि इसको हम लोग होम पेज को स्टार्ट पेज भी कहते हैं, जो किसी भी वेब ब्राउज़र को ओपन करने पे, जैसे ही आप किसी भी ब्राउज़र को या फिर किसी एप्लीकेशन को पहली बार ओपन करते हैं, जो पहला पेज आता है उसको हम लोग कहते हैं वेब पेज। यानी किसी भी एप्लीकेशन, किसी भी वेबसाइट को आप लोग ओपन करेंगे तो उसको हम लोग कहते हैं वेब पेज, होम पेज। जो होम पेज होता है उस पर भाई आपको लोगो देखने को मिल सकता है, नेविगेशन बार देखने को मिल सकता है, हेडिंग्स देखने को मिल सकते हैं, फोटो देखने को मिल सकता है, टेक्स्ट कंटेंट मिल सकता है, C T C T A देखने को मिल सकता है, फुटर जैसी चीज़ें देखने को मिल सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपने कोई वेबसाइट ओपन की तो वहाँ पे हो सकता है कि भाई कोई आपको लोगो छपा हो। जैसे आप हमारी यूट्यूब चैनल पे जाते हैं तो आपको एक लोगो दिखाई पड़ेगा, नेविगेशन बार दिखेगा BSc Bio Wallah का, हेडिंग दिखेगी, फ़ोटो दिखेगा, टेक्स्ट दिखेगा कि हाँ ये यूट्यूब चैनल पे ये सब चीज़ें बताइए। तो वो एक प्रकार की वेबसाइट हो सकती है, इस पर इतनी सारी चीज़ें मौजूद होती हैं। आगे समझते हैं, usually the home page is located at the root of the website domain या फिर सब डोमेन। यानी कि जो होम पेज होता है वो आपका रूट होता है किसी डोमेन का, यानी कि वो पहला पेज बताता है कि आपका जो वेबसाइट है वो किस प्रकार से है। A home page is, is a specific type of place where the internal data are stored required for the access to the internet. यानी कि जो होम पेज होता है उस पर सारी चीज़ें रिक्वायर्ड होती है, सारी चीज़ें स्टोर रहती है, जिसके माध्यम, जिसके द्वारा हम लोग इंटरनेट के माध्यम से उस पेज को एक्सेस करके डिफरेंट प्रकार की जानकारियों को प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है की पॉइंट ऑफ website. वेबसाइट का क्या क्या की पॉइंट है इसको आप लोग समझ लीजिए। तो लिखा है फर्स्ट लाइन में the home page is the first page of home website, यानी कि वेबसाइट का पहला पेज क्या होता है, होम पेज होता है। A home page is also called as, is known as initial page, sorry initial page, यानी कि जो उसका पहला पेज होता है उसको हम लोग इनिशियल पेज भी कहते हैं, या फिर इसी को हम लोग स्टार्ट पेज भी कहा जाता है। फोर्थ पॉइंट पे आता है the term home page can also refers to the one or more pages always show in a browser when the application startup. यानी कि जब आप किसी एप्लीकेशन को स्टार्ट करते हैं तो उसमें जो पहला पेज या फिर उसके बाद का जो दो चार पेज दिखाई पड़ता है वो होम पेज कहलाता है किसी भी ब्राउजर या फिर एप्लीकेशन का। फिफ्थ नंबर, ठीक, पांचवें पॉइंट में लिखा है a user navigating to a website from a search engine will see the home page first. यानी कि जब कोई यूज़र किसी नेविगेशन बार पे, यानी कि किसी वेबसाइट पे, किसी भी सर्च इंजन, यानी कि अगर गूगल क्रोम है, गूगल ब्राउज़र है, या फिर फायरफॉक्स मोजिला है, किसी भी एप्लीकेशन पे जाता है, जो भी चीज़ें उस नेविगेशन बार के थ्रू सर्च करता है, जो पहला पेज दिखाई पड़ता है सर्च करने के बाद सर्च इंजन के थ्रू जो भी चीज़ें सर्च करता है, जो उसको दिखाई पड़ता है उसको कहते हैं हम लोग नेविगेशन, ओ सॉरी, उसको कहते हैं हम लोग होम पेज।
सेकेंड पॉइंट में लिखा है उसके कि when a web browser is launched it may automatically open the home page by default. यानी कि जब भी आप कोई भी ब्राउज़र या फिर आप कोई भी एप्लीकेशन ओपन करते हैं तो जो उसका पहला पेज दिखाई पड़ता है उसको हम लोग होम पेज के नाम से जानते हैं। लास्ट पॉइंट आता है आपका की पॉइंट का, the home page is use to facilitate navigation to the other page on the particular website. जो होम पेज होता है उस पे यूज़र के थ्रू नेविगेशन बार जो होते हैं उस पे, कहने का मतलब, इसका मतलब ये है कि, कि जो होम पेज होता है उस पे जो नेविगेशन बार्स बने होते हैं वो हमको Website के एक पार्टिकुलर पेज से दूसरे पार्टिकुलर पेज पे ले जाने का कार्य करता है। जैसे मान लीजिए आपने कोई नेविगेशन बार कुछ इस प्रकार सा होता है तो यहाँ पे लिखा रहेगा होम, ठीक, यहाँ पे लिखा रहेगा आपका टैब, ठीक, यहाँ पे मेनू बार, तो बहुत सारी चीज़ें ऐसे आपके Website से लिखी हुई है। तो आप जैसे होम पेज क्लिक करेंगे तो आपको एक लिस्ट ओपन हो जाएगा, तो आपको देगा कि होम पेज में आप किस चीज़ पे जाना चाहते हैं, कि आप किसी जो है कि होम पेज पे आके कि आपको रिजल्ट देखना है। सपोज करिए किसी की Website है तो यहाँ पे रिजल्ट दिख रहा है, ठीक, यहाँ पे कोर्स दिख रहा है, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें लिस्ट में बनी हुई है। तो आपको जब रिजल्ट खोजना है तो आप एक दूसरे पेज पे चले जाएंगे। तो एक पेज से दूसरे पेज पे जाना, फैसिलिटेट करना, ये नेविगेशन बार का काम होता है। तो ये रहा पूरा आपका होम पेज के बारे में। अगले लेक्चर में यानी कि अगला पॉइंट है हमारा Website. Website क्या होता है अब हम लोग इसके बारे में समझते हैं। तो मैंने शुरुआत में ही बता दिया था कि, कि जो Website होता है उसको हम लोग कहते हैं कलेक्शन ऑफ वेब पेजेस। यानी कि जब Website के कई पेज, जैसे आपने देखे होंगे भाई, एक पेज है, एक पेज, दो पेज, अलग-अलग जब पेज होते हैं, जब इसको आपस में कंबाइन कर दिया जाता है तो एक ही कॉपी बन जाती है, ठीक। अलग-अलग ये पेज है, जब इसको आपस में जोड़ दिया जाता है तो ये क्या हो जाता है, कॉपी बन जाती है, एक नोटबुक बन जाता है। तो उसी प्रकार क्या होता है, जब Website का जो वेब पेज होते हैं, जब अलग-अलग पेज को डिजाइन करके आपस में कनेक्ट कर दिया जाता है, ठीक, तो ये तो पेज पहले सादे होते हैं, तो इस पर डिजाइनिंग होती है, इस पर टेक्स्ट, लोगो, जो भी चीज़ें आवश्यकता पड़ती है इसमें अपलोड कर दिया जाता है, इसमें डाल दिया जाता है, फिर आपस में इस सबको इंटरकनेक्ट कर दिया जाता है, जोड़ दिया जाता है, तो ये क्या कहलाता है, Website कहलाता है, ठीक। और भी समझने का प्रयास करिए, जैसे ये सपोज करिए कि आपका एक पेज है, ब्लैंक पेज है, इस पर आपने डिजाइन कर दिया, ठीक, फिर आपने एक दूसरा पेज लिया, उस पर आपने डिजाइन कर दिया, तीसरा डिजाइन कर दिया, ठीक।
मान लीजिए आपने किसी Website पे आप वर्क करें कि भाई ये मेरा Website है, तो पहले अपना अपने Website का नाम लिखेंगे, अपना नाम इंटर करेंगे, जो इस Website का बनाया है डेवलपर है उसका नाम रहेगा, आपके सारे कुछ डिटेल्स रहेंगे, ठीक है। तो उसके बाद नेक्स्ट पेज में किस पे किस लिए आपने Website बनाया है, क्या उसकी आवश्यकता थी, सारी चीज़ें आप धीरे धीरे मेंशन करेंगे। फिर उसके बाद आप क्या उस पर करना चाहते हैं वो चीज़, फॉर एग्जांपल आप बिजनेस तौर पे किसी भी चीज़ का जो कि प्रोडक्ट बना रहे हैं उसका आप क्या करना चाहते हैं, उसका प्रचार करना चाहते हैं, उसको प्रमोट करना चाहते हैं, तो आप उसके बारे में सारी चीज़ें डिटेल्स आप लोग लिख देंगे। तो ये अलग-अलग पेज पे आप लिखेंगे और जब इन्हीं सब पेज को आपस में आप इंटरकनेक्ट कर देंगे, जोड़ देंगे, तो वो बन जाता है आपका Website. तो इसीलिए कहा गया, उसीलिए कहा गया कि द कलेक्शन ऑफ जो Website होता है क्या है, is a collection of web pages. वो आपस में कलेक्ट हुआ पेज होता है जो कि एक्सेस करने पे दिखाई पड़ता है कि वो आपस में इंटर कनेक्ट है, ठीक। आगे समझते हैं दैट जो कि शेयर सिंगल डोमेन नेम, जो कि एक सिंगल शेयर डोमेन को शेयर करता है। कहने का मतलब अगर आपने अपनी Website बनाई तो आप अपने खुद का एक डोमेन नेम देंगे, यानी कि जिस नाम से आपकी Website है। फॉर एग्जांपल आपका कोई Website है, मैंने माना कि हमारी Website है BSc Bio Wallah, ठीक, BSc Bio Wallah मेरी Website है। तो हम क्या करेंगे भाई, पहले Website हम लेंगे, यानी कि डोमेन नेम बनाएंगे डब्लू डब्लू डॉट, ठीक, या फिर बोलेंगे हम लोग BSc Bio Wallah फिर डॉट कॉम, ठीक। तो ये क्या है, एक प्रकार का ये डोमेन नेम हो गया। आप इस डोमेन नेम को आप ले सकते हैं, ठीक। आगे समझते हैं, फिर यहाँ पर लिखा गया है website, website can be created created and या फिर मेंटेन बाय एन इंडिविजुअल। अब जो Website होती है, हो सकता है कि आप अपने खुद के लिए बनाएं, अपने ग्रुप के लिए बनाएं, अपने बिजनेस के लिए बनाएं, एजुकेशन पर्पज से बनाएं, गवर्नमेंट बनवाए अपनी Website, मिलिट्री के लिए बनाया जाए, फोर्स यानी मिलिट्री फोर्स के लिए, न्यूज़पेपर के लिए, कॉमर्स के लिए, इंटरटेनमेंट के लिए, यानी कि कई फील्ड में लिए, सोशल नेटवर्किंग के लिए, ऑर्गेनाइजेशन के लिए, तो डिफरेंट फैकल्टीज़ के लिए, डिफरेंट पर्पज़ के लिए, फिर डिफरेंट उद्देश्य के लिए अलग-अलग प्रकार की Website बनाई जाती है। जैसे अगर एजुकेशन के लिए Website बनाई गई तो उसमें एजुकेशन से रिलेटेड आप सारे टॉपिक को अपलोड करेंगे। बिजनेस के तौर पे बनाया तो बिजनेस के सारे इंडिविजुअल बनाया गया है तो भाई इस पर कोई भी जाके एक्सेस करके अपना देख सकते हैं। गवर्नमेंट की Website है तो इसमें गवर्नमेंट वर्कर जो होंगे वही कार्य करेंगे। मिलिट्री का है तो मिलिट्री वर्कर कार्य करेंगे। न्यूज़पेपर है तो उससे न्यूज़ रिलेटेड आपको जानकारी मिलेगी। कॉमर्स है तो उसके उसके रिलेटेड, इंटरटेनमेंट है तो उसके रिलेटेड, यानी कि जिस प्रकार का Website होगा उस प्रकार की चीज़ें आपको देखने को मिलेगी।
आगे लिखा है website are stored on a web server a social for the people to browser, यानी कि जो website होता है उस पर उसके वेब सर्वर पे स्टोर किया जाता है, जिस प्रकार का पीपल यानी कि जो लोग हैं किस प्रकार से उस चीज़ों को सर्च करना फिर देखना चाहते हैं। All the public publicly publicly accessible website collectively content word website. There are also private website that can only access the private network. बताया गया कि किस जो कुछ website होती है वो क्या होती है, पब्लिकली होती है, यानी कि पब्लिक होते हैं। कुछ website होते हैं जो प्राइवेट होते हैं, तो उस पर केवल प्राइवेट नेटवर्क ही उस पर कार्य कर सकते हैं। जैसे आप किसी कंपनी में कार्य कर रहे हैं, अगर उस कंपनी का website है तो उस कंपनी के जितने एम्प्लॉय होंगे बस वही उसको उस पर विजिट कर सकते हैं, क्योंकि उसके पास उन, उस प्रकार का उनके पास पासवर्ड रहेगा, तो वैसी के एम्प्लॉय उस पर जा कर के लॉगिन करके उस website को ओपन कर सकते हैं। अगर पब्लिक website है तो उस पर कोई भी जो है कि इंडिविजुअल या फिर कोई भी जा कर के जो है कि सर्च कर सकता है, ठीक। जो प्राइवेट वेबसाइट्स होती हैं उसका एक लिमिट रेंज होता है, ठीक। तो एम्प्लॉय अगर उसके जो उनका एम्प्लॉय अगर उस एरिया में है तो उसका एक रेंज होगा, अगर उस एरिया में है जो उसका रेंज होगा उसके website का, तो वहाँ पे वो जाके एक्सेस कर देगा, अन्यथा नहीं कर पाएगा। तो वो अपने डेस्कटॉप, लैपटॉप, टैबलेट, स्मार्टफोन के द्वारा किसी भी डिवाइस से वो जो है कि उसे एक्सेस कर सकता है, अगर उस दूरी में रहेगा तो। तो ये रहा पूरी बात website के बारे में। बात करते हैं टाइप्स ऑफ website. तो website दो प्रकार के होते हैं, पहला स्टैटिक website, सेकंड होता है डायनेमिक website. अब समझते हैं कि स्टैटिक website क्या होता है, फिर समझेंगे डायनेमिक website क्या होता है। जिस प्रकार से हमारा ये आपका जो website का सेशन ये कंप्लीट हो जाएगा। बात करते हैं कि स्टैटिक website, स्टैटिक website क्या होता है। एक स्टैटिक website एक बेसिक टाइप का website होता है जिसको बनाना बहुत ही आसान होता है। इसको हम आसानी से इस website को बना सकते हैं। जो इसका पेज होता है, जो स्टैटिक साइट जो website होते हैं वो कांस्टेंट होते हैं या फिर आप कहते हैं कि फिक्स होते हैं। कहने का मतलब जो स्टैटिक website होती है वो बनाना थोड़ा इजी होता है, उसको आप आसानी से बना सकते हैं। जो स्टैटिक website होते हैं उसमें जो एलिमेंट दिखाई पड़ते हैं, फॉर एग्जांपल आपको कोई लोगो दिखाई पड़ा, कोई टेक्स्ट दिखाई पड़ा, कोई भी चीज़ें दिखाई पड़ी, फोटो दिखाई पड़ा, कुछ भी दिखाई पड़ा आपके website पे, वो चीज़ें क्या होती है, वो चीज़ें आपकी फिक्स्ड होती है, कांस्टेंट होती है। कहने का मतलब फिक्स्ड कांस्टेंट का मतलब यही है कि वो चेंज नहीं हो सकता, ठीक, वो चेंज नहीं हो सकता।
तो अगर कोई यूज़र उस पर विजिट किया तो उस पर कोई भी चेंजिंग नहीं कर सकता। ये होता है स्टैटिक Website का कार्य। आगे समझते हैं, जो आपका स्टैटिक Website होता है वो काफ़ी इंटरेक्टिव नहीं होता, देखने में बहुत अच्छा आकर्षित नहीं लगता, ठीक। और ये जो है कि जो स्टैटिक Website होती है कि कोई भी पर्सन इसको देख सकता है, इस पर विजिट कर सकता है, ठीक। तो स्टैटिक Website क्या होता है? स्टैटिक Website मैंने यही बताया कि ये बहुत ही जो है कि आसानी से इसको डेवलप कर किया जा सकता है। इसमें जो एलिमेंट होते हैं, पेज पे जो भी चीज़ें होती है वो कांस्टेंट होती है, वो चेंज नहीं होती है, वो क्या होती है, फिक्स्ड होती है, ठीक। और जो ये आपकी स्टैटिक वेबसाइट्स होती है वो बहुत इंटरेक्टिव नहीं होती, यानी कि अगर आप उसको देखेंगे तो आपको बहुत, आप उसके अंदर ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं होंगे। जैसे हम अगर हम इसका एक एग्जाम्पल है डायनेमिक Website का, तो आप कहेंगे हम बताते हैं जो डायनेमिक वेबसाइट्स होते हैं उसको समझिए, उसके एग्जाम्पल से आप समझ जाएंगे इस भी चीज़ को। जैसे सपोज करिए कोई डायनेमिक Website है, इस पर अच्छे अच्छे लोगो हैं, ठीक, अच्छे अच्छे टेक्स्ट लिखे गए हैं। तो इस पर क्या है, आप इस पे इस Website पे जैसे ही Website पे गए तो इस पे आपको दिखाई पड़ा कि कोई फ़ोटो है वो बार बार चेंज हो रही है। एक फ़ोटो आ रहा है फिर दूसरी फ़ोटो, एक फ़ोटो पीछे चला जा रहा है तो दूसरी फ़ोटो, फिर तीसरी फ़ोटो, चौथी फ़ोटो, ऐसे ऐसे फ़ोटो लगातार आ रही हैं जा रही हैं, ठीक। उसके बाद जो इसके एलिमेंट है, कुछ एलिमेंट हो सकता है कि वो मूव कर रहे हों, एक तरफ से दूसरी तरफ जा रहे हों, इधर से निकल रहे हो उधर एक तरफ जा रहे हो। हो सकता है उस पर कुछ अट्रैक्टिव एनिमेशन किया गया हो, हो सकता है कि ऐसे मूव करते हुए जाए, या फिर उसमें कुछ अलग प्रकार की चेंजिंग की सकती है, उसके बैकग्राउंड को एक अलग लुक दिया जा सकता है। तो ये होती है डायनेमिक Website. तो इस प्रकार का लुक आप स्टैटिक Website पे नहीं दे सकते हैं, क्योंकि जो भी एलिमेंट होंगे वो वहीं पे ऐसे जहाँ पे जो चीज़ें लिख दी गई है वो वैसे वहाँ पे पड़े रहेंगे। तो ये होती है स्टैटिक Website. तो आप इसको जब देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये Website अच्छी नहीं है। जो Website मूव कर रही है, एक जगह से दूसरी जगह जा रही है, उसके जो एलिमेंट है वो भी अदल बदल रहे हैं, तो आपको वे, वो Website अच्छे लगेंगे, जिसको हम लोग कहते हैं डायनेमिक Website. तो डायनेमिक Website और स्टैटिक Website क्या है आपको समझ में आ गया होगा। समझते हैं आप डायनेमिक Website क्या है। Dynamic website is the collection of dynamic website, यानी कि जो डायनेमिक Website होती है, यानी कह, कह सकते हैं आपके थ्री डी, इस पे जो वेब पेजेस होते हैं वो काफ़ी अट्रैक्टिव होते हैं और ये कांस्टेंट नहीं होते, ये हमेशा चेंज होते रहते हैं, ठीक, अपडेट होते रहते हैं।
जो भी यूज़र गया, जो भी इसका मैन्युफैक्चर्ड है, जिसको बनाया है, इसको हमेशा वो बन, मतलब उसमें सारी चेंजिंग होती रहती है। यानी कि उस पर जो वेब पेजेज है, उसका लैंग्वेज है, उसकी जो कोडिंग है, वो कोडिंग के माध्यम से बनाई जाती है, ठीक। जैसे कोई यूज़र गया, ठीक, उस पर कुछ सर्च किया तो नई चीज़ें आ गई, फिर कुछ सर्च किया तो नई चीज़ें आ गई, तो ये हमेशा चेंज होती रहती है। इसका क्या, किसका काम है ये? डायनेमिक Website का। जो डायनेमिक Website होते हैं वो कोडिंग के माध्यम से बनाए जाते हैं, जैसे पाइथन के माध्यम से, पी एच पी के माध्यम से, सी एस एस के माध्यम से, एंगुलर जी एस के माध्यम से, रूबी के माध्यम से। तो डिफरेंट टाइप के कोडिंग लैंग्वेज होते हैं, ठीक। ऑपरेटिंग सिस्टम में बहुत सारे कोडिंग लैंग्वेज होते हैं, पाइथन हो गया, पी एच पी हो गया, सी एस एस होगा, कैस्केडिंग स्टाइल हो गया जिसको बोलते हैं हम लोग, एंगुलर जी एस, रूबी, ये सब क्या है? ये सब एक प्रकार की कोडिंग सॉफ्टवेयर है जिसपे, जिसको, जिसके द्वारा किसी Website को डेवलप किया जाता है और उस पर सारी चेंजिंग देखने को मिलती है। तो ये रहा आपका डायनेमिक Website. कुछ की पॉइंट समझ लेते हैं। Google is the great example of dynamic website. आप गूगल का Website देखे होंगे, जब आप गूगल पे सर्च करते हैं तो उस पर बहुत सारी चीज़ें दिखाई पड़ती है, अट्रैक्टिव चीज़ें दिखाई पड़ती है। तो वो प्रकार की क्या है, वो एक प्रकार की डायनेमिक Website है। जिस प्रकार से आप उस पर सर्च करेंगे उस प्रकार की चीज़ें आपको दिखाई पड़ेगी। उस पर आप देखेंगे हर रोज़, देखिए आपको अभी अभी फेस्टिवल आने वाला है जो है कि इंडिपेंडेंस डे, ठीक है, स्वतंत्रता दिवस यानी कि पंद्रह अगस्त, तो आप देखेंगे जैसे ही आपका जो Website होगा उस पर अलग प्रकार का एनिमेशन देखने को मिलेगा। गूगल का लोगो ही चेंज हो जाएगा, उस पर आपको तिरंगा दिखाई पड़ने लगेगा या फिर उसका व्हील दिखाई पड़ने लगेगा। तो एक अलग प्रकार की क्या है Website है जो हमेशा एनिमेट करती रहती है, हमेशा बदलती रहती है, ठीक। फेसबुक भी उसी प्रकार का क्या एक प्रकार का डायनेमिक Website है, जिस प्रकार से यूज़र उस पर जो कि अपने अलग-अलग कंटेंट को, अपने अलग-अलग चीज़ों को अपलोड करता है तो अलग-अलग चीज़ें दिखाई पड़ती हैं। यूट्यूब भी आप लोग देखेंगे, यूट्यूब पे हमेशा कुछ ना कुछ चीज़ें चेंज होती रहती हैं। तो ये भी क्या है, ये भी एक प्रकार के डायनेमिक Website है, क्योंकि टाइम टू टाइम इस पर सारी चेंजिंग होती रहती है। तो Wikipedia website are dynamic website nature because is change the according to need. जो विकीपीडिया है ये काफ़ी एक पॉपुलर Website है, यह भी एक प्रकार की डायनेमिक Website है, जिस प्रकार का आप यूज करेंगे उस प्रकार से इसमें चेंजिंग देखने को मिलती है, यानी कि आपके नीड के अकॉर्डिंग, आपकी आवश्यकता के अकॉर्डिंग इसमें हमेशा बदलाव हुए करते रहते हैं। तो एक प्रकार की क्या है, ये सब डायनेमिक Website है। अगर आपको ये डायनेमिक Website और होम पेज का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो गया हो तो आप एक बार वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए। चैनल पे पहली बार चैनल को बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको डेली डेली नोटिफिकेशन से मिलते रहें और आपके BSc 4th semester की तैयारी इसी तरीके से कंप्लीट हो सके। चलते मिलते हैं अगले लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, जिस पे हमारा आपका साथ डिस्कशन होगा वर्ल्ड वाइड वेब, यानी कि डब्ल्यू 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 जो आपका एक वर्ल्ड वाइड वेब है जो कि ब्रिटिश के द्वारा बनाया गया था। इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में समझेंगे कि वर्ल्ड वाइड वेब होता क्या है, इसके मेजर पोर्शन के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे कल की क्लास में। अगर आपके कोई डाउट, कोई क्वेरीज, कोई क्वेश्चन हुए हैं तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में अपने डाउट, क्वेरीज, क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। अगर आप इसका पीडीएफ नोट चाहते हैं तो टेलीग्राम पे इसका पीडीएफ नोट्स अवेलेबल है। अगर आपको इसका टेलीग्राम का लिंक नहीं मिल रहा है तो आप हमारे WhatsApp number nine five nine eight three zero eight zero four four के थ्रू आप हमसे कमेंट करके या फिर आप हमारे व्हाट्सएप थ्रू आप इसका website यानी कि इसका आप टेलीग्राम का लिंक प्राप्त कर सकते हैं। तो ये रहा आपका website और होम पेज का कॉन्सेप्ट। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में नए टॉपिक के साथ, जिसपे आपका हमारे साथ डिस्कशन होगा कि वर्ल्ड वाइड वेब क्या होता है, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में डब्लू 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 बोल देते हैं।